हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kuhad, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा डिजाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिजाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिजाइन कैसे बनाया गया है। इस डिजाइन को आप जैन्टस/लेडिज और बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिजाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिजाइन को बनाने के लिए आपको पाँच के मल्टीपल फंदे लेकर चार फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये डिजाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। पाँच के मल्टीपल देखिए, पाँच फंदे गिन लीजिए, फिर से पाँच, फिर से पाँच, इस तरह से करते हुए लास्ट में आपके चार फंदे होने चाहिए। ये डिजाइन सीधी साइड से शुरू होता है और चार सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। बॉर्डर के बाद अगर किसी भी प्रोजेक्ट के लिए फंदे बढ़ाने हो तो आप इसमें उल्टी साइड से फंदे बढ़ा लीजिए, सीधी साइड से डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि ये डिजाइन कैसे बनाया गया है। तो यहाँ पर मैंने लिए हैं चौंतीस फंदे, पाँच पाँच के मल्टीपल करके और उसमें चार फंदे एक्स्ट्रा। ये जो बॉर्डर डिजाइन है इसकी वीडियो मैंने पहले ही चैनल पर अपलोड की हुई है। अगर आप सबने इसकी वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो इस वीडियो का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, वहां से आप इस बॉर्डर की वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि ये डिजाइन कैसे बनेगा। डिजाइन की पहली सिलाई है और सीधी साइड है। तो देखिएगा, पहला फंदा इसका एस स्टिच है, इसे उतारिए या बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। मैं हमेशा ही उल्टा बना कर लेती हूँ। यहाँ से हमारा ये डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो एस स्टिच को बुनने के बाद अब दो फंदे और हम उल्टे बनाएंगे, एक और ये दो। धागे को पीछे करेंगे, एस स्टिच और दो फंदे उल्टे। टोटल हमारे पास यहाँ तीन फंदे होंगे। अब तीन फंदे पर ये डिजाइन बनेगा। तो एक फंदे को छोड़कर ये जो दूसरा फंदा है इसके बिल्कुल ऐसे नीचे से लास्ट होल में ऐसे सिलाई डाल लेनी है और एक फंदा इस तरह से एक्स्ट्रा बना लेंगे। और ये फंदा आपका इस तरह से इतना लंबा होना चाहिए, इस तरह से करके इसके आपको लूज रखना है। अब ये तीन फंदे सीधे बनाएंगे, देखिए एक, दो और ये तीन। अब ये जो बीच वाले फंदे के इस लास्ट होल में हमने सिलाई डाल के ये जो एक्स्ट्रा फंदा बनाया, यहाँ पर अंगूठा लगाएंगे और इसी होल में फिर से ऐसे सिलाई डाल देंगे और एक फंदा ऐसे एक्स्ट्रा बना देंगे। और इस फंदे को भी हम इस तरीके से लूज करेंगे। जितना लूज हमारा ये वाला फंदा होगा इतना ही लूज ये वाला होना चाहिए। स्टिच को छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमने जो डिजाइन बनाया इसी को बार-बार रिपीट करेंगे। धागा अपनी तरफ ले आएंगे, दो फंदे उल्टे, एक और ये दो। फिर धागा पीछे करेंगे और तीन फंदे पर ये डिजाइन बनेगा। तो एक फंदे को छोड़ के बीच वाला जो फंदा है इसके यहाँ से बिल्कुल यहाँ जो लास्ट का होल है इसमें सिलाई डालेंगे और एक फंदा इस तरह से एक्स्ट्रा बनाएंगे और इस फंदे को इतना लूज रखेंगे। आप इस तरह से उंगली से इसे लूज कर सकती हैं। अब तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। अब यहाँ पर अंगूठा रखेंगे और बीच वाले फंदे के इस लास्ट होल में सिलाई डाल के ये जो एक्स्ट्रा फंदा बनाया, यहाँ अंगूठा रखेंगे और इसी होल में ऐसे सिलाई डालेंगे और यहाँ से भी एक फंदा हम एक्स्ट्रा बना देंगे। इसे भी ऐसे उंगली से ऐसे लूज करके जितना साइज इस फंदे का है इतना ही हम इसका रखेंगे। फिर से डिजाइन को रिपीट करना है, दो फंदे उल्टे, एक और ये दो। फिर धागा पीछे करेंगे और तीन फंदे पर डिजाइन बनाना है। तो तीन में से पहले फंदे को छोड़ देंगे, बीच वाले फंदे के इस लास्ट होल में ऐसे सिलाई डालेंगे और एक फंदा यहाँ से एक्स्ट्रा बनाएंगे और ये फंदा लूज होना चाहिए। फिर तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। अब यहाँ पर अंगूठा रखेंगे ताकि फंदे हमारे निकले ना, और बीच वाले फंदे के जहाँ से हमने ये वाला फंदा बनाया उसी होल में ऐसे सिलाई डाल लेंगे और फिर से एक फंदा हम एक्स्ट्रा बनाएंगे और इस फंदे को ऐसे करके लूज कर देंगे। जितना लूज ये है इतना ही ये होना चाहिए। धागा अपनी तरफ डिजाइन को रिपीट करना है, दो फंदे उल्टे। फिर धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे पर डिजाइन बनाना है तो पहले को छोड़ देंगे, ये जो बीच वाला है इसके लास्ट होल में ऐसे सिलाई डालेंगे और एक फंदा इस तरह से एक्स्ट्रा बना लेंगे। अब तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। अब यहाँ पर अंगूठा रखेंगे और जिस होल में से हमने ये वाला फंदा बनाया बीच वाले फंदे के, उसी में फिर से सिलाई डाल के और एक फंदा हम फिर से एक्स्ट्रा बनाएंगे और इसे ऐसे करके लूज कर देंगे और फिर से डिजाइन को रिपीट करना है। पूरी सिलाई को आप ध्यान से देख लीजिएगा। दो फंदे उल्टे, एक और ये दो। धागा पीछे करेंगे और तीन फंदे पर डिजाइन बनाना है। पहले को छोड़ के बीच वाले के इस लास्ट होल में सिलाई डालेंगे और एक फंदा यहाँ से हम इस तरह से एक्स्ट्रा बना लेंगे। ये इतना लूज होना चाहिए। फिर तीन सीधे, एक, दो और ये तीन। यहाँ पर अंगूठा रखेंगे, इसी होल में सिलाई डाल के फिर से एक फंदा हम एक्स्ट्रा बनाएंगे और इस फंदे को ऐसे करके आप लूज कर दीजिएगा। फिर से डिजाइन को रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक और ये दो। धागा पीछे ले जाएंगे, तीन फंदे पर डिजाइन बनाना है। पहले को छोड़ देंगे, ये जो बीच वाला फंदा है इसके लास्ट होल में ऐसे सिलाई डालेंगे और एक फंदा ऐसे एक्स्ट्रा बुन लेंगे और इसे ऐसे करके लूज कर देंगे। अब तीन सीधे, एक, दो और ये तीन। यहाँ पर अंगूठा रखेंगे ताकि हमारे फंदे ना निकले। बीच वाले फंदे के उसी होल में सिलाई डाल के और फिर से एक फंदा हम एक्स्ट्रा बुन लेंगे। इस फंदे को ऐसे करके लूज कर देंगे। इन दोनों ही फंदे का एक जैसा साइज होना चाहिए। धागा अपनी तरफ करेंगे और लास्ट के तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। डिजाइन की पहली सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब आज ये इसकी दूसरी सिलाई और उल्टी साइड। दूसरी सिलाई पर देखिए, यहाँ पर जो फंदे हमने उल्टे बनाए वो उल्टी साइड पर सीधे बनेंगे। जो तीन फंदे हमने यहाँ पर सीधे बनाए वो यहाँ पर उल्टे बनेंगे। और जो हमने बीच वाले फंदे के में डाल के और दो फंदे एक्स्ट्रा बनाए हैं ये हमें स्लिप करने हैं। तो पूरी सिलाई को ध्यान से देखिएगा। पहला फंदा एस टी छः से उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे करेंगे और यहाँ से डिजाइन शुरू हो जाएगा। दो फंदे सीधे, एक और ये दो। धागा अपनी तरफ करेंगे। ये जो एक्स्ट्रा हमने फंदा बनाया था इसको ऐसे स्लिप कर देंगे। अब तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। और ये जो एक्स्ट्रा फंदा बनाया इसे भी स्लिप कर देंगे। अब देखिए, एक फंदे को छोड़कर यहाँ से यहाँ तक जो डिजाइन बनाया इसी को फिर से रिपीट करना है। धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, ये जो एक्स्ट्रा फंदा है इसे स्लिप करेंगे और तीन उल्टे, एक, दो और ये तीन, और ये जो एक्स्ट्रा फंदा है इसे स्लिप कर देंगे। फिर से डिजाइन को रिपीट करना है। दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, इस एक्स्ट्रा फंदे को हम जो हमने बनाया था इसे स्लिप करेंगे और बनाए हुए तीन फंदे उल्टे, और ये वाला जो हमारा लंबा सा फंदा है इसे स्लिप कर देंगे। फिर धागा पीछे और दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, ये जो हमारा एक्स्ट्रा लंबा फंदा है इसको स्लिप कर देंगे और तीन उल्टे, एक, दो और ये तीन, और इस एक्स्ट्रा लंबे फंदे को स्लिप करेंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, फिर धागे को अपनी तरफ ले आएंगे। ये वाला जो हमने एक्स्ट्रा फंदा बनाया इसे स्लिप करेंगे और तीन उल्टे, एक, दो और ये तीन। अब ये वाला जो एक्स्ट्रा लंबा फंदा है इसे स्लिप करेंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे। ये देखिए, ये जो हमारा लंबा सा फंदा इसे स्लिप किया और तीन उल्टे, एक, दो और ये तीन, और ये जो एक्स्ट्रा फंदा है इसे स्लिप करेंगे, धागा पीछे, लास्ट में तीन फंदे हैं, दो इसमें से हम ये सीधे बनाएंगे और एस स्टिच को उल्टा बुन देंगे। दो सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। अब आज ये इसकी तीसरी सिलाई और सीधी साइड पर। तीसरी सिलाई को ध्यान से देखिएगा, एक, दो और ये तीन फंदे उल्टे। धागा पीछे करेंगे और ये जो हमारा एक्स्ट्रा फंदा है इसे हम पहले ऐसे सिलाई पर उतार लेंगे और इस फंदे को सीधा बनाएँगे। इस लंबे वाले फंदे को इसके ऊपर से ऐसे पलट देंगे। बीच वाले फंदे को सीधा बनाएँगे, ये फंदा और ये एक्स्ट्रा लंबे वाला। आगे से सिलाई डाल के इन दो का एक कर देंगे। स्टिच को छोड़कर ये जो पांच फंदे का डिजाइन है इसी को फिर से रिपीट करना है। धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे करेंगे, इस फंदे को ऐसे इस पे उतार लेंगे, अगले फंदे को सीधा बनाएंगे और इस लंबे वाले फंदे को इसके ऊपर से ऐसे पलट देंगे। एक फंदा सीधा, ये फंदा और ये एक्स्ट्रा वाला, आगे की साइड से सिलाई डालकर इन दो का एक कर देंगे। फिर से डिजाइन को रिपीट करना है, दो फंदे उल्टे, धागे को पीछे करेंगे, इस फंदे को लंबे वाले को ऐसे उतार लेंगे, एक फंदा ये सीधा बनाएंगे और इस लंबे वाले को इसके ऊपर से ऐसे पलट देंगे। एक फंदा ये सीधा, अब ये फंदा और ये एक्स्ट्रा, आगे की साइड से सिलाई डाल के इन दो का एक करेंगे। फिर धागा अपनी तरफ ले आएंगे, दो उल्टे, धागे को पीछे करेंगे, इस एक फंदे को इस तरह से जो हमारा लंबे वाला है सिलाई पर लेंगे, एक ये अगले वाला सीधा बनाया और ये जो एक्स्ट्रा फंदा है इसे इसके ऊपर से पलट देंगे। बीच वाला फंदा सीधा, ये फंदा और ये एक्स्ट्रा लंबे वाला, आगे से सिलाई डाल के दो का एक करेंगे। फिर से डिजाइन को रिपीट करना है, दो उल्टे, फिर धागा पीछे, ये जो लंबे वाला है इसे ऐसे लेंगे, इस फंदे को सीधा बनाया और लंबे वाले को इसके ऊपर से ऐसे पलट देंगे। बीच वाला फंदा सीधा, एक और ये दो, इनमें आगे से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। फिर से डिजाइन को रिपीट करेंगे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागे को पीछे ले जाएंगे, इस वाले फंदे को ऐसे लेंगे, एक फंदा ये सीधा और लंबे वाले को इसके ऊपर से पलट देंगे। बीच वाले फंदे को सीधा बनाएंगे, एक और ये दो, आगे से सिलाई डाल के इन दो का एक कर देंगे। आपके जितने भी फंदे हों इसी तरह से इस डिजाइन को बनाते जाइए। लास्ट में आपके तीन फंदे होंगे, इनको उल्टा बनाइए। तीन सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं, चौथी सिलाई है और उल्टी साइड है। चौथी सिलाई पर जो फंदे आपको उल्टे दिखें उनको उल्टा बनाइए और जो फंदे आपको बीच में सीधे दिखें उनको सीधा बनाइए। तो देखिए स्टिच को बुनने के बाद दो सीधे हैं और ये तीन उल्टे हैं। यही पांच फंदे आगे आगे रिपीट करने हैं। तो इस सिलाई को मैं कंप्लीट कर लेती हूँ।
इस तरह से करते हुए चौथी सिलाई को मैंने कंप्लीट कर लिया है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से चार सिलाइयों में ये डिज़ाइन ओवर हो जाता है। यही चार चार सिलाइयाँ इसमें बार बार रिपीट करनी है। नेक्स्ट बार फिर से वही करना है। स्टिच को उतारिए या बनाइए दो उल्टे, और ये जो तीन फंदे हैं इस फंदे को छोड़कर ये जो बीच वाला फंदा है इसके लास्ट होल में सिलाई डाल के एक फंदा आप एक्स्ट्रा बनाइए। फिर ये तीनों फंदे आप सीधे बना दीजिए। फिर आप यहाँ पर अंगूठा रख के उसी होल में सिलाई डाल के एक एक्स्ट्रा फंदा और बना लीजिए। इस तरह से ये डिज़ाइन आपका रिपीट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिल सकें और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.